चलिन तो हमनोग किसी क्लास में हम दुद बाचीत कर रहे थे आपको इतिहास के बारे में बता रहे थे और बताया था कैसे हमारा इतिहास शुरूरी हुआ फिर 1857 की क्रांटी पर उसको बताते हुए आपको बताया था कि i пре 177 की क्रांटी के जो परिणाम हुए consequences वो बड़े बदलाव कारी साबिट हुए और उसी के बाद बहुत सारी changes हुए और उन्हीं बदलाव के करम में आपको बताया था कि राजनितिक दलों के स्थापना का एक दोर शुरूब पॉलिटकल पार्टी बनी और एक सेफटी वालों का और उसी की सहयता से 28 दिसंबर 1850 को स्थापना होती है भारती राष्टी Congress Indian National Congress अवंति भार्ती राष्टी Congress के स्थापना हुई उसन में डफरीन वाह स्रायत इसके स्थापना से जुड़े कई सारे फैक्स आपको बताया कैसे कैसे स्थापना फिर एक करके उसके जो शुरुवाती से संसे लिखवाया था कि पहला दूसरा तीसरा चोड़ा और शुरुवाती जो चार अध्यक्स थे वो लग-लग धर्मों के लोग थे फिर धिर करके जै चुरुव हो गई है और आपस में यह लोग बटी दो हिस्सों में एक बना नरम दल और दूसरा गरम दल मॉट्रेट एल एक्स्टिमेश्ट अब यह जो नरम दल गरम दल थे इन्में आपस में राजनीती को लेकि संघर्स हुआ जगड़ा जगड़ा इतना जादे बढ़ा क मार्पिट तक के नौबत आगे उनिस्व साथ में जगड़ा हो गया था मार्पिट हुआ जूता चपल और उसी के बाद से कॉंग्रेस दो हिस्सों में तूड़ जाती है दो हिस्सों में क्या तूड़ आती गरम दलियों को कॉंग्रेस से निकाल दिया जाता है तिलक को उसी तरीके साहिमारा फ्रीडम मोव्मेंट भी चलता रहा है तो उसी में कॉंग्रेस के पुराने आपको सेशन लिखाए था उन्सों 1856-87-88-85-6-7 तो उसी कंदिव करते हैं कॉंग्रेस के कुछ आन्या महत्तवण अजब्रेशनों को हम लग देख रहे थे होते हर साल थे खालने तो सेशन में तो 1192 सेशन और 네 इसके अधेक्षटा की बियंधर में कौन थे विशम नरायन धर तो यह जो देख्षम मैं कलकता से उसन हुआ कांग्रेस का इसी पहली बार कॉंग्रेसमें कॉंग्रेस की अधिवेशन में जनगढ मन का गान हुआ पहली कॉंग्रेस के डिविशन में क्या हुआ रिज जनगर्म से कि पए बार गया था के 1911 कलिकत्ता समय में पहली बार जनगर्मन तो कलकता सेशन 1911 का क्यों इंपॉर्टेंट थे क्योंकि इसी में पहली बार को किसका गान हुआ था जनगर्मन कि इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट आप लिख सकते हैं 1916 1916 1916 1916 का सेशन जो हुआ था यह लखनौ में इस अंवी का चरन मजमदार एक यह लिखेशन चाहरे प्रुख लगओ ना मृत कर दिन हिखेशन में और, क्युक्ति कस से यह स्धैट आप लिख सकते हैं पहली तो जो महतुपॣ गड़ना थे श्यूंड, तो वापस उन्होंने कॉंग्रेस में एंट्री करने की कोशिश की लेकिन जब तक पुराने लोग जिंदा थे नरम दल उनको एंट्री नहीं बाद में फिरोशा में तब तिलक केंट्री होती है यहीं निस्वों सोल में लखनव में मुस्लिम लिक का भी अधिवेशन चला था तो कॉंग्रेस मुस्लिम लिक के पीच समझाता हुआ जिसको कहा जाता है लखनव पैक्ट या लखनव समझाता है लखनाओ सब काता टैजेक से किसके बीच यह लिखनी क्रेंगे कि स्मेस्म कि करें लखनाओ सम्आगा कि ब्रेए कपर लखनाओ फेक्टा कई Special समझाता किसके किसके बीच कॉंग्रेस और मुस्यम्लिक के बीच तीसरी घटना जो ही इस 1916 के से सेशन में वुजे हुआ कि इसी 1916 से पहली बार भारत में अपने जो सार्वजनिक जीवन की शुरुवात थी वह गांधी जीने की तो गांधी जी के भारत में सार्वजनिक गांधी जी का सार्वजनिक भारत में कम और कहां से शुरू होता है 1916 लखनव से शुरू होता है तो यह तीनों घटना कहां पर हुए लखनव में कौन-कौन सी घटना नरम दल गरम दल आपस में मिल गया पहला दूसरा काम लखनव समझाता किसके किसके बीच कॉंग्रेस औ और मुस्लिम लिख की बीच और तीसरा क्या हुआ हुआ है ठीक से लिए अगला साल लिख लिजिए उनिस्तों सत्रह नाइंटीन सेवेंटीन कि उनिस्तों सत्रह कि कलकत्ता अब यह जो कलकत्ता सेशन हुआ नाइंटीन सेवेंटीन का इसकी अध्यक्स थी एनी बेसेंट क्यूं कि एनी डेसेंट ने कि सेशन के अध्यक्सता की держ στα के त्रक।ि पहली महिला अध्यक्ष थी फिर्स्ट 1st female president of Congress 1st female president of Congress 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 की पहली महिला देख्ष्था कौन थी एनी बेसेंट तो ने बेसेंट की पहली महिला थी जिनने किसके देख्षता की Congress की देख्षता की अग्ला लिख सकते है 1923 1923 1923 दिल्ली का ये special session था दिल्ली का दिल्ली विशेश special system था मौलाना अबुल कलाम आजाद बॉलाना अबुल कलाम आजाद मौलाना अबुल कलाम आजाद यह जो 1923 का special session हुए जिसके अधेस्टा मौलाना अबुल कलाम आजाद ने की में यह मुलाना पूल काला माजा जब कॉंग्रेस के अब तक के सबसे यूवा अध्यक्ष है मात्र 35 वर्ष की आईउम परते नहीं चैनल के अब तक के सबसे यूवा अध्यक्ष यंगेश्टेवर प्रेज्डेट और कॉंग्रेस अब तक कि सबसे जीवा अध्यक्ष मात्र 35 वर्ष की आई हुए कितने साल की उमरें बने थे 35 तो यह उस दौर में कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने थे जब कॉंग्रेस में वाकई बहुत पढ़े लिखे लोग और धंके लोग को आगरते थे बड़े-बड़े लोग थे तो उ में उस दौर में मात्र 35 साल की उमर में कॉंग्रेस का अध्यक्ष बनना यह बहुत बड़ा अचीमेंट आप कह सकते हुए वाके बड़े-बड़े विद्वान लोग भारी-बार कम लगवा करते थे तो यह फ्रिडम फाइटर में थे इन्होंने स्वतनता संगराम पर अपन तो इंडिया विंस फ्रिडम किसकी किताब है मौलाना अबुल कलामाजाद की किताब है इंडिया विंस प्रिडम मौलाना बुल कलामाजाद ने एक किताब भी लिखी थी और इनकी मैगजिन चलती थी पत्र अच और इंडिया निक्स की उपर था अलहिलाल अलहिलाल नाम की तो नंपू नम की मैगजिन किसम सलेए और इसेे बिग को सी थी इंडिया एप्रीडम तो यह freedom fighter थे और भारत जब सुतन भारत सुतन भारत में पहले सिख्षा मंतरी बने थे फिर्स एडूकेशन मिनिस्टर बने थे और इनकी थोड़ी ज़्यादा भी थी ज्यादा इसलिए भी थी मुसल्मानों में क्रेज इनका थोड़ा ज्यादा था कि यह इनकी जो पैदाइस मुसल्मानों के लिए सबसे पवित्र जगा धर्ती पर कौन सी माने जाते हैं मक्का क्योंकि मक्का में मुहमाद साब के जर्म हुआ तो इसलिए इनका वैल्यू थोड़ा से ज्यादा देते तो यह सोची में 50 लाग में सवाल पूछा गया था कि कॉंग्रेस का अब तक का सब अगरेस वर्स के आगे ठीक है चलिए अगला लिख लिजे उनिस्टो चोबीस 1924 बेलगाओ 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 1924 बेलगाओ जॉबिस 1924 बेल गाउं तो बेल गाउं के अधेक्स्था की महात्मा गांधी महात्मा गांधी ने जो कॉंग्रेस के अधेक्स्था की अपने पूरे इंटार पूरिड कल लाइस पें पहली और आखरी बार गांधी जी कॉंग्रेस के अधिक्ता करते हैं फॉर्ड फॉर्स और लास्ट टाइब पहली और आखरी बार पहले और आखरी बार कॉंग्रेस के देख्षता किस ने कि थी गांधी जी ने कप किया था 24 कहां पर किया था बेल गांधी जी करनाटका में है और यहीं से बेल गांधी जी का जो आप ट्रांस्फॉर्मेशन देखते हैं इससे पहले गांधी जी कुर्टा पजामा दोती कुर्टा टोपियों पहनते थे लेकिन जब बेल गांधी जनता जिसके पास खाने के लिए बोजन नहीं था पहनने के लिए कपड़ा नहीं था तो उनको देखके इने लगा कि हम भी वैस जो गांधी जी के वर्तमान तस्वीर आप देखते हैं यह उनने सो 24 से ही दिखाई पड़ती तो पहले वह भी कुर्टा और पहनते थे यहीं से गांधी जी का जो ट्रांस्फॉर्मेशन शुरू होता है लिए गांधी जी ने लंगोट धारण किया या उती जो गुतने तक तो यह जो फूर्टों पर नोटों पर जो गांधी जी की तस्वीर आप देखते हैं यह कब से दिखाई देते हैं 1924 से चलिए अगला सेशन हम लोग देखते हैं अगला सेशन आता है 1925 का 1925 का 1925 का सेशन हुआ का कानपूर में और इस कानपूर में धेक्ष बने हो सरोजवनी नाइडू हरो सरोजवनी लिगे सरोजवनी नाइडू तो जो सर分ने खरली भार्ती महिला घिक्षर ऐंस्ट अ मक्याइश्ट Teddyआ कम कान पुर आपकेल आगस्ट पार्यों वोमनि पेसिट अकॉंगरेस फर्स्ट इंडियन मुमन पहली भारती महिला तो पहली भारती महिला देख्षया कौन थी सरोजी नाइडू पहली महिला देख्षया कौन थी एनिवेशन ध्याने कि पहली महिला देख्षया अगर पूछा जाए केवल तो एनिवेशन थी ठीक है और वहीं अगर कहा जाए कि प 1923, 1928, 1926, कलकत्ता, 1928, कलकत्ता, मोतिलाल, नहरु, मोतिलाल, नहरु, ठीक, फिलिके उननी सोनत्तीस, 1929, लाहुर, जवाहर लाल नहरु, 1929, में धेक्ष्टा, कॉंग्रेश की कौन करता है, जवाहर लाल नहरु, अब यह जवाहर लाल नहरु के अधेक्ष्टा में कॉंग्रेश का अधिवेशन हुआ, हालांकि इस अधिवेशन में पहले चुने गया थे गांधी जी, पहले गांधी जी चुने गया थे, महात्मा गांधी को पहले चुना गया था, लेकिन महात्मा गांधी ने इंकार कर दिया था, उनका कहना था कि अब समय बदला है, युवां लोगों को आगे बढ़ाना चाहिए, तो फिर गांधी जी किस को बनाया गया, नहरु जी को बनाया गया, तो पहले चुने गया थे कौन, गांधी जी लेकिन उन्होंने बना कर लेकिन की स्थापना फिस महीने मं हुआ गांधी नियुकुरिच की सभाषी इस से ख्शन होते थे क्यों अधिवारीस के जी शेचन होते थे वो सुमकर ख सहने हो और त्य लृटे में सबसे लास्ट टारिक लिख सकते हैं 1112 1929 जवाहलाल लहरु ने जवाहलाल लहरु ने रावी नदी के तक पर तिरंगा जंडा फेराया और पूर्ण स्वराज की सोगन दखाई एंटेक्डो उताफ पूर्ण स्वाराज की सोगन कप्खाई गई थी 31 दिसंबर 1929 पूछा जाता है कि पहली बार पूर्ण स्वाराज की मांग कब और कहां की गई थी 1929 कितनी टारिख को 31 दिसंबर को कहां पर लाहोर में रावी नधी के तक और और किस ने गया था जवाहलाल देह Region देउवे कि पहली बार पूर्ण स्वाराज की मांग गई एंगार पून के मांगा थी लाहोर में इन्होंने पूर्ण सवराज की दिमांड की पूर्ण सवराज की मांग की 31 दिसमर भूआ अगला महिन आया जन्वरी का और यहां पर लिखते जिए 26 जन्वरी 1930 26 जन्वरी 1930 पहला स्वतनत्रता दिवस मनाया गया फॉर्स्ट इंडिपेंडेंस देवस कि सबक्राइब कि शतन्दुन मनाया गया आं लुई 26 जन्वरी 1930 को पहला gracz मनाया। कि है तब से ही 26 जन्वरी को इन्होंने 26 दिवस के रूप में बादिवर्ण स्वार्ण हुआ है अब 26 जन्वरी को इन्होंने सवतंता दिवस के रूपे मनाने के शुरुगात की गई था साल मनाया जाने लगा लेकिन जब भारत सवतंतर हुआ तो भारत कितनी तारीकों सवतंतर हो गया था पंदरागेस्ट को और कसम कपकी खाई गए थी 26 जन्वरी की तो कसम अधूरी रह गई तो हुआ कैसा करते हैं कि जब हमारा समिधान बनेगा तब उसको 26 जन्वरी को लागू किया जाए लेकिन जो हमारा कॉंस्टिटूशन तैयार हुआ तो वह भी 26 नॉवंबर 1949 को बनके तैयार हो गया था अब तुरंट में लागू कर देते तो फिर वही कहा नहीं हुती कि फिर उनकी कसम अधूरी रह जाती पहले इस कसम ठाके बैठे हुए तो इसलिए समिधान एडॉप्ट कर लिया गया स्विखार कर लिया गया 26 नॉवंबर 1949 को दो महिने का डिले था 26 दिसंबर 27 तो फिर फाइनली 26 जनुवरी 1950 को हमारा समिधान लागू हुआ और तब से भारत रिपब्लिक बना और 26 जनुवरी को फिर क्या कर दिया गया रिपब्लिक तो 26 जनुवरी वर्तमान में क्या मनाय प्रिपब्लिक पर रूपे मनाये जयाता है कर तन देश कििनन स्विट्न से पहले यही क्या हुआ करता तो इंडिपेंडेंदेंचे जरूपती सब्सक्राइब है । पहली बार शब्तुनता दीवेस कम बनाए गया 26 जनुवरी सब्सक्राइब कि इसलिए अगला सेचन आजाते हैं है थी अगला सेचन लिखे 1931 कि 1931 करांची करांची सरदार पटेल करांची में कौन थे सरदार पटेल तो यह जो सरदार पटेल के अधिक्स्ता में करांची में हुआ कि आधिकारों के मांग के गई पहली बार कॉंग्रेस के मांग के गई तो पहली बार मौली कादिकारों की गई कब उनीच और उसकाराची से सेक्ष्ण के अधेक्ष्णों थे जवाहरलाल देरूं कि पहले बार किसकी पांग की गई बॉली करिकारों के पंडामिटर रेट से इसके बाद अगला लिश्टी के 1932 1932 का सेशन हुआ दिल्ली में और इसके अधेशना की आज़ी अम्रितलाग और डि अम्रितलाग कराशी इरुशन के नेक्ष्टा कि इसने कि पाड़ी अम्रितलाग आड़ी यानि पुरा नाम थाइन के लिख सकते हैं रण छोड़ दास रण छोड़ दास है अम्रितलाल अ है है पुरा दास अम्रितलाग में यह रण छोड़ किसका पर्यवत्rado चिन करें टोन किसको कहा गया तो इसलिए उनको क्या कहा जाता है तो क्रिष्ण का पर्यावाची क्या है तो किसी कहा गया रणषोड के बाग गया तो इसको गाली नहीं समझदा बेज़ेती नहीं समझदा तो क्रिष्ण को कहा गया तो रणषोड तो यह जो रणषोड दास थे यह कॉंग्रेस के पहले अनुसूची जाती के अध्यक्स कॉन थे लडी अमरित लाल ए लाट लगा सुएकram पहले अनुसूची जाति के अध्यक्स के तो कांग्रेस के पहले अनुसूची जाति के अध्यक्स तो है फैजपुर, 1937, फैजपुर, F-A-I-Z, फैजपुर, फैजपुर, ठीक, जवाहलाल नहरू, ठीक, जवाहलाल नहरू, इससे पहले जितने भी कॉंग्रेस की सेशन आप देखेंगे, तो वो किसी ने किसी शहर या किसी कजबे में हुए थे, ठीक, हम देखे, सब किसी इनकी शहर में है, यह पहला कॉंग्रेस का सेशन था, जो किसी गाउ में हुआ, तो कॉंग्रेस का पहला अध कॉंग्रेस का पहला जो गाउं में हुआ है तो यहां से कॉंग्रेस का जो समाजवादी जुका विक्षुली हुने लगा था कि अब समाज की सब वर्गों को लेना था तो इसमें इन्होंने अब कहां करना शुरू किया करना शुरू कर दिया अग्या अग्या लिशेंगे उन्नीस सो और तीस नाइंटीन थाटी एट हरीपूर हरीपूर नेता जी सुवाश्चंद्र बोस नेता जी सुवाश्चंद्र बोस नेता जी सुवाश्चंद्र बोस ठीक सुवाश्चंद्र बोस पहली बार कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने सुवाश्चंद्र बोस पहली बार कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने तो सुवाश्चंद्र बोस पहली बार कॉंग्रेस के नाइटिन थाटी नाइटिन था नाइटिन थाटीन था नाइटिन थाटीन था यह वां त्रिपूरी में हुआ तो यह जो त्रिपूरी सेस्न था यह फिर विवादित हो गया फिर से यहां पर जगड़ा हो गया इस त्रिपूरी शेशन में व्यक्रेश्चंद्र प्ररांस भृतिन पॉललंड इनकी लड़ाई चल रही थी जर्मनी इटली जापान से तो यहीं दोनों पार्टियां बने हुई थी तो इनहीं के इनहीं में इंडिया की पोजीशन को लेके संगर्स्था जब सेकंड वर्ल्ड वार शुरू हुआ तो शुरुवाते दौर में क्या था कि ब्रिटेन की स्थित में अर्तिक मंदी शाया हुई थी अमेरिका सेकंड वर्ल्ड वारें पुरी तरीके से आने रहा तो ब्रिटेन की हालत क्या थी बहुत खराब थी कमजोड थी डिए का ब्रिटेन चाहता था कि इस वर्डग और की शुरुवात में भारत की लोग ब्रिटेन की मदद करें गार कि भारतियों के मदद से युद्ध जीत सके तो उस समय हमारी जो राजनितिक नेतित था जो हमारा लीडर्शिप वुट टुकुड़ों में बटा एक तो गांधी जी के लोग थे गांधी जो उनका नेतित था गांधी जो उनके फॉल्वर्स चाहते थे कि समय हमें सेकंड वर् में पराजित हो जया है तेक को अललेकिन सुवाशन पर उनके समर्थों कї माननने जल्ग कहने था तक डे हमारी द्शमनी किसे ठी जर्मनी की से जापां मैं अवए आरे दुश्मनी दुश्मन ने वहता होना चाहिए दोस्त होना चाहिए है så हमें सेकेंड वर्ड वर्ड में प्रिटेन की तरफ नहीं किसके तरफ होना चाहिए प्रिचाकान की तरफ होना चाहिए तु इसी बात को मिलाजुना की Vivaard कि कहाँ जाए कि सवास्य वह व इसका पक्षे चाहते थे जर्मनी का और गांधी जी ब्रिटेन का उसी को लेगी जगड़ा हुआ फिर से अध्यक्षपर्द को लेकर शुरू हुआ कहा सुनी कि अध्यक्षपर्द के कुछ बने की बार जो अध्यक्ष भनेगा उसका हमारी हो थीर teacher ऊपने दावेदारी प्रस्तुत कर देकी जब उनकी खिलाफ को नढ़े यह तो जब दावेदारी प्रस्तुत की तो प्रप्रोज ने खिलाफे गांदी जी इस किस्तर पर आच चुके थे तो पहले पकड़ा गया मौलानाबुल कलामाजाद को कि जो है कि उनको कहा जाए कि आप तयार हो जाई पढ़े लिखार में पढ़ना नहीं चाहते तो उन्हें तो पुख्यान ने मना किया तब कौन खड़ा होगा तो थे टेर अब घंधीजी से लेकिन यहांकी चुनवर ठोड़ते यहांनि कि था मुकामला गांध्य जी और सुबाष्चन बोस के ही बीच लेकिन सुबाष्चन बोस खुद तो चुनाव लड़ रहे थे लेकिन गांध्य जी कुछ नहीं लड रहे हैं पनी तरफ से एक देमी कैंडिडेट करा तो जब चुनाऊ हुआ तो चुनाऊ में लग बढ़ 150 वोटों के मकाबले 1200 वोतों से पट्टा भी सीधा रहे चुनाऊ हार गए और सुभास्चन बॉष अधेक्ष बन गये यह यह सीदे किसकी हार थी गांधी जी पट्टा भी नहीं है यह तो किसकी हार थी गांधी की घांध क्यूंकि कॉंगरेस की जो सबसे बड़े अथोर्टी तेक क्युक्त पंदरा में से 13 जगांधिजी में को क 가지ो के किंवल कर दिया जब उन्होंने अपने अध्यक्ष पर द्वेला जो है कि दबाव बनाया तो फिर कि महीं लागू करना पड़ेगा तो वरकी कमीटी नहीं करेंगे जब ज्यादा दबाव बना तो कॉंग्रेस वरकी कमीटी के पंद्रह में से 12 सदस्यों ने रिजाइन करते हैं सब्सक्राइब करें वरकी कमीटी काम चलाना है नहीं बनाने पड़ेंगे नहीं कहां से सुने जाएंगे राज्यों संपी चुने जाते थे तो फाइनली जब विवाद बढ़ा तो फिर सुभाष चन्बोस ने कॉंग्रेस के अध्यक्षब से रिजाइन करने यानि बंत हो गये लेकिन इतना ज्यादे जगड़ा इतना ज्यादे विवाद था कि उन्हें क्या करना पड़ा इसाइन करना पड़ा ठीक है कि पहले सुभाष चन्बोस अध्यक्ष बने कि उन्होंने किसको पराजित किया उन्होंने गांधी जी के प्रतिनिधी कि पट्टाभी सिता रमय्या को पराजित किया गांधी जी के प्रतिनिधी रिप्रेजन्टेटिव आफ गांधी जी पट्टाभी सिता रमय्या को पराजित कर लिया कि पट्टाभी सिता रमय्या को पराजित किया पटावी सितर मैय को क्या किया पराजित कियाili कुल लेकिन कारिकाडनी के विरोध के कारद पर जूटुम्द कि कोनफ्लिक्ट की का अ हुव सब्सक्राइग करने कद तीनकोंग्रेस कार exhibits के विरोद के कारण उन्होंने क्या किया स्तिफारदे선ंड प्रीजाइंड का लेकिन काड़णि के विरोद के कारण उन्हों सटिफारदेन लिए सिय्व कॉंग्रिसवरिंग Rapid कि विरोद किया तो उनको और करना कड़ा चाहिए वह सबस्क्राइब में को तो फिर बाकी समय के लिए अध्धैश को बनाया गया तो बाकी समय के लिए डॉक्तर राजिन पुर्शाद अध्यक्ष पत्र लिए उनके त्यक्पत्र के बाद उनके त्यक्पत्रे के बाद बाकी समय के लिए डॉक्तर राजिन पुर्शाद कॉंग्रिस के अध्यक्ष बने बाकी समय के लिए डॉक्तर राजिन पुर्शाद अध्यक्ष बने अध्यक्ष के लिए कौन बने डॉक्तर राजिन पुर्शाद के लिए अब जब यह अध्यक्ष बने तो अध्यक्ष बनने के बाद भी ने कहां किया कि एक पार्टी बना लें फारवर्ड ग्लोक नामक पार्टी की स्थापना की अब फारवर्ड ब्लोक नामक पार्टी की स्थापना की अब फारवर्ड ब्लोक नामक पार्टी की स्थापना की तो फारवर्ड ब्लोक पार्टी किसने बनाई थी शुबश्यक्ष बनाया थे तो जब इन्होंने फारवर्ड ब्लोक नामक पार्टी बनाई तो फिर इसी कारण यह वाद पर मंदी स्पेंड़ेट इसी कारण उन्हें कॉंग्रेस से हमेशा के लिए निश्काशित कर दिया गया इस थाही रूप से निलम्बित कर दिया गया कि कॉंग्रेस तो कब इनको अटाया गया कि कॉंग्रेस इनको क्या कर दिया गया तो कॉंग्रेस इनको क्यों अटाया गया क्यूंकि नहीं क्या बना देती पार्टी बना देती इसे वज़े से अटा दी तो यह जो था बहुत दिस्पूटेट थाहुने सोन तालेश का से सब्सक्राइब क्लेर अच्छा इसमें कौन जादे सही था सुभाष चनबोस जादे सही था कि गांधी जादे सही था को यह कहीं सही हुगा यह इधर यह इधर कि यहीं गांधी जी समझा रहे थे कि आप किसकी मदद ले रहे हैं जर्वने इटली जापान जैसे तेश यह है क्या को देखिए तो वैसे कभी आपको निष्टे पढ़ने का मौका मिले आप उर्पे निष्टे पढ़ेंगे तो जर्वने और इटली कभी एक देश थे नही यह सब 870 के बाद यूरोप में राष्ट के रूप में उभरें तो उर्पें इस्ट्री में टॉपिक पढ़ाए जा था यूणिफिकेशन और जर्मनी का एक ही करण तो जर्मनी और इटली एक था राष्ट के बाद क्या बने राष्ट बने एक देश बने जब यह राष्ट जैसे ब्रिटेन था फ्रांस स्पेन अब बीगाल थाइस बाकी दुनिया बर के देश ओपर कब जा किया हुआ अमीर देश थे तो यह बी जब एक बने तो उन्हें के अंदर भी यह कंपपटिशन बढ़ा के बाकियों से मुकाबला करेंगे यह विश्वाब निसक्राइब पढ़ा निकलने की होड लगी अब जैसे ब्रिटेन ने भारत पर कप जया हुआ फ्रांस का भी दुनिया के पर कप जा था तो जर्मनी इटली भी बड़ी कि टो लो हम दोंगी कप रहा हो चुका था अफरीका बचा हुआ तो जो काम ब्रिटेन ने भारत में 200 सालों कि इस्टिया कंपनी की स्थाफ्टा सब्सक्राइब सोलसों में भारत आये थे और सोलस से ग्यारत से लोग व्यापार करना शुरू कि प्लासी की लड़ाई कब हुई थी कि सत्रस रसाथ सट्रसोंगत यानि कमपणी वारत आने के देड्स सलवाद तो बंगाल जीते घ्ले है तो उसके साल बाध अधार्रहल वड़ाग्प्शन पर क्रणति हुि तब ब्रिटेज सरकार का कंपर पूहां पर हुआ है 네 जो काम ब्रिटेन ने भारत में 200 सबनेत किया वह जहरमन इतली ने अफ्रीकिये देशों में एक प्रीक ग्रीटेरन को में स्देसेन भाइड जाती थी मारकाट कारilian सिधा कब्जा कर जब लार कंदिया ते जिसका अफरिका करते था। अंह quarterback अफरिकां गजड़ी सब सब्सक्राइब के समय हिटलर को यहुदियों से नफरत हो गई इस बात पर कि पूरे साथ लाख यहुदियों की जिन्दा चुन-चुन के वारा आधी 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 यहुदियों खत्म होगी एक करोण लगभग जो है कि चलिसलाग एक और साथ लाख लोगों की अधिया करना आप समझते हैं अब साथ लाग लोगों को फांसी नहीं दी जाएगी एक को गोले नहीं में आधे गोली भी तो खर्च होगी साथ लाख और उसमें भी ठीक ठाक लोग जिसे किसी घर में उसे देखे कोई बच्चा दिखाए तो बच्चे को तो उठागे इसे च्छत से पेटकते थे नीचे टिप पांगे मरें बुजूर्गों सीरे च्छत से उठागे नीचे फैंटे बड़े-बड़े खाली लोगों को मारने क लिए गैस चेंबर बनाया गया था टाइब से चेंबर मनेते मकाईदर ट्रीने जाती थी और गयके गैसे चेंबर में 445 लोग चार्चार सो पांट पांस वोगों को ठूशा जाता था बाहर से चेंबर बंद कर दिया जाता था उपर से जहरीली गैस फूड़े गया यहां वह बर बर देखाती खाली मरने के लिए जो दूर दराज के लाके होते थे ट्रेन नहीं जाती तो वहां वो ट्रक लेके जाते डी ब्रेड वाली त्रक आती वी वैसे ट्रक जाते थे ट्रक में लोगों को भर दिया और ज्याइस की पाईप अंदर डालती स्टर्ट कर तीने अब इतने साथ लोग आंतिम संस्कार नहीं करें कि लोगा तो बस बड़े कड़े कर देते तीजा कर देती चाचार लाश टंग तो बदुनावे तो लिए पर प्रत्रोल शिडग कर देती और मिटी डाल के सीरे कवर कर देता है जर्मनी वाले उससे कई कदम आगे अरे जापान वाले जापान तो अधा चाइना पर मंशुरिया पर जापान ने कभ्या कर देखा लोग सुई दवाई बनाते हैं जो जानवरों पर टेस्ट करते हैं तो जापानी जिंदा चीनियों पर एक्षिन लेखते थे खोई नेया बनाया तो जब चीनियों बढ़ा के देख रहे हैं कितना मरा कितना बचा जिंदा लोग वह पर टेस्ट करते हैं कई जगों पर जब जब जापानी हमला करने गये थे जब उनको भोजन नहीं मेलता था जापानी शिपाई में को इंसानों को मार मार के उनके मांस को सोया में इंसानी मांस पका पका किखा जाते थे जापानी कितने अच्छे थे वह कहते हैं कि चली सुभाशन बोजी हम आपकी मदद करते हैं तो भारत को आजात करा देंगे तो भारत की राष्टती बन जाईएगा हम चले आएंगे जाता है या हिटलर भारत इसलिए आता कि प्राहन मंत्री बन जाएए हम चलते हैं जर्मन है वह हमारे लिए आता कि अपने लिए वाते तो क्या चली जाते हैं जो दुर्गति करते कि अज बुलने लाइक नहीं बचते जहां जहां उनका कब जा था अफ्रीकी देशों की हालत आज भी खराब हैं हमारे लिए दोनों अगरे में आट कि लेकिन दोनों में से किसी एक को चुनना होगा तो देखना पड़ेगा कौन जाना घर्टे कौन गम घर्टे कि असलिए पढ़ना क्या होता है जरू भी ऑप इतिहास वड़ते हैं तो आप फैसला लिने में सख्शम होते हैं क्या सरहे है कि पहले दिन फिन दिएसवाद में आपको बताै तहीं कि जो हुआ है वहीं हो है इसोड़ी थोड़ी कि कभी इतियास पढ़ी ही फिर आप सही गलत करने लेंगे ठीक है चलिए अगला साल लिपते हैं अगला साला जाही उनिस सो चालिस नाइंटिन फॉट्टी 1940 रामगड 1940 रामगड मौलाना अबुल कलाम आजाद मौलाना अबुल कलाम आजाद अब जो रामगड सेशन हुआ मौलाना अबुल कलाम आजाद के नेथे तुम्हें तो इस रामगड अजबेशन में मौलाना अबुल कलाम आजाद बने तो मौलाना अबुल कलाम आजाद जभी कॉंग्रेस के रधाक्स बनते थे कोई ने कोई रिकॉर्ड जरूर बढ़ा पहली स्वातंत्रता से पूर्वा सबसे लंबे समय तक Congress के अध्यक्ष रहा है सबसे लंबे समय तक Congress 생겼 defining ये बने डिये सब्सक्राय से पूर्मज में शनीबった कैसा सब्सें कि समय तक Congress के अध्यक्ष हच रहाó afar go but for the independent longest time of temperatures is Congress के सबसे लंबे समय तक ध्याक्ष रहा है कि तो सुति न्याक्ष से पूरु Congress के सबसे लंबे समय चांश कहा है।93 कौन रहे हैं बोला ना बूल सलम आजयर है सबसे लंबे समय समय तक ध्याक्ष रह है है 1940-45 सब्सक्राइब कर दोने सो चालिज से पैतालिज तक तिक तो फिर अग्ला लिख लिए नैंटिन है 46 उने सच्छालिज है उने सच्छालिज है मेरट मेरट जे बी क्रिपला में जे बी क्रिपलानी कब बने मेरट में 1906 तो इसे बताए कि कॉंग्रेस की सेशन जनरली दिसंबर में होते थे तो दिसंबर 46 में हुआ फिर अगला साल आया 1947 पंदर अगर्स 1947 को भारत क्या हो गया स्वतन्त्र हो गया तो स्वतन्त्रता कि समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष कौन अद्धित तो स्वतन्त्रता के समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष तो स्वतन्ता के समय कॉंग्रेस के अध्यक्ष कौन थे जे वी क्रिपलानी हो गया है अ अब कुछ एक साल बोला है कुछ एक साल लिखें लिखें निखें उनिज्सों 30, 1930, 1935, फिर उनिज्सों 41 से लेके पैतालिस तक 41-45 इन वर्षों को घेर के लिखें कोई अधिवेशन नहीं, कोई अधिवेशन नहीं नहीं यहसे बताया था कि जब कॉंग्रेस के स्थाफ्ला के बार से कोई इसे की इसे नहीं हुए तो, पहली बार ऐसा कभ कुछ महतरपोड द्वेश्च जो आपके एक्जाम में पुछे जाते हैं अब इसके बाद वापस हम लग वही पास तक लोटेंगे और हमारे को आगे लेके चलेगे तो अभी के लिए इतना ही बनेरिया हमारे साथ मिलता है लिकलाचा फिर्डम मुवमेंट के साथ तेंक्यू अ करणें लिकलाब कि पहा हैं चोटार पर दाया हैं जनलिकलाबे हमारे यहाँ कि जिएकी प्याओे टेंडत है उनलिकलाब ऑगे आदेंगे कि भीकलादा स।।'. झाल झाल